नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने वाले इस वीडियो के माध्यम से ANTONYMS, जिसको हिंदी में कहा जाता है vilom shabd. इसके पहले मैंने आपको SYNONYMS बता दिया है, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको बताना चाहेंगे जो आपके पिछले साल एग्जाम हो चुका है UPPCL असिस्टेंट अकाउंटेंट का, उसमें कम से कम पाँच क्वेश्चन पूछे गए थे एंटोनिम और सिनोनिम दोनों मिला करके, और सभी क्वेश्चन कितने नंबर के थे? एक नंबर के थे। तो देखिए ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको पढ़ के जाइएगा ताकि आपका पाँच नंबर कवर हो जाए। इसमें यह इंपॉर्टेंट होता है कि जो शब्द दिए गए हैं उसकी हिंदी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जो शब्द आपको दिए रहेंगे उसकी हिंदी अगर आपको पता है तो आप बिल्कुल सही करके आएँगे इसको। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। जितने इंपॉर्टेंट ANTONYMS मिले हैं हमको वो आपको हम प्रोवाइड कर देते हैं, और ये सभी शब्द किसी ना किसी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, रिपीटेड हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला शब्द दिया हुआ है फोरमोस्ट, जिसका हिंदी होता है सबसे महत्वपूर्ण। एक बार आपको बता देते हैं कि यहां पर आपको हिंदी बता दिया जा रहा है, परीक्षा में आपको हिंदी नहीं बताया जाएगा, वहां केवल लिखा रहेगा फोरमोस्ट। ऑप्शन देखते हैं, अनइम्पॉर्टेंट, डिस्पोज्ड, मैच्योर, प्रीमेच्योर। यहां पर आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से कुछ इसका vilom shabd दिया गया है, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। ठीक है, फोरमोस्ट का क्या मतलब हो गया? सबसे महत्वपूर्ण, और अनइम्पॉर्टेंट हो गया महत्वपूर्ण नहीं। ठीक है, डिस्पोज्ड, मैच्योर और प्रीमेच्योर ये इसके SYNONYMS हो गए, और ANTONYMS क्या हो गया? अनइम्पॉर्टेंट। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, ब्यूटीफुल, आप सभी को पता होगा इसकी हिंदी सुंदर, हैंडसम, मार्वलस, ग्रेसफुल, अगली। सभी बच्चे इसका आंसर कमेंट करके बताएँगे। देखिए एक बार फिर से आपको बता देते हैं, जो शब्द दिया गया है परीक्षा में अगर आप उसकी हिंदी जानते हैं तो आप इसको आसानी से कर पाएँगे। ब्यूटीफुल का क्या होगा? देखिए हैंडसम ये हो नहीं सकता है, ये इसका सिनोनिम है। मार्वलस ये भी इसका सिनोनिम है। ग्रेसफुल ये भी इसका सिनोनिम है। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? अगली, ये इसका एंटोनिम शब्द है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, माइटी यानी ताकतवर। माइटी मतलब क्या होता है? ताकतवर। Weak, tough, forceful, none of the above.
अगर आप इसकी हिंदी समझ रहे होंगे इन सभी शब्दों की तो आप आसानी से जवाब दे पाएंगे कमेंट करके। देखिए, हम बार-बार आप लोग से कहते रहते हैं कि कमेंट करके आप लोग बताया करिए, लेकिन कोई भी बच्चे कमेंट करके नहीं बताते हैं। देखिए, इसका राइट आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, वीक। ठीक है, यहां बात हो रही है ताकतवर यानी टफ, फोर्सफुल, ये सभी इसके SYNONYMS हैं और वीक इसका एंटोनिम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फोर, इंपेडिमेंट्स। इंपेडिमेंट्स का क्या हिंदी होता है? अवरोध। प्रमोटर्स, ऑब्स्ट्रक्शंस, ऑब्स्टिकल्स, हैंडीकैप्स। जल्दी से इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताएंगे। अगर आपको पता है तो भी बताइए, नहीं पता है फिर भी आप कोशिश करिए। तो फोर का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। ठीक है, अवरोध का क्या होता है? प्रमोटर्स। ये सभी टॉपिक कहीं ना कहीं परीक्षा में रिपीट हुए हैं, बार-बार पूछे जाते हैं, तो हो सकता है कि इस बार भी परीक्षा में इनमें से ही कुछ आ जाए। एक्सटेंसिव यानी व्यापक, expensive, compact, narrow, abstract. Extensive का हिंदी होता है व्यापक। अब आप इसका कमेंट करके बताइए इसका एंटोनिम क्या होगा, यानी vilom shabd. तो चलिए आपको बता देते हैं इसका क्या होगा राइट आंसर, ऑप्शन सी। ठीक है, क्या हो जाएगा? नैरो। अगला टॉपिक सिक्स नंबर पर दिया हुआ है एम्बिगुअस यानी अस्पष्ट, रिस्पॉन्सिबल, कंफ्यूजन, ऑक्सिलरी, क्लियर। अस्पष्ट का क्या होगा? देखिए रिस्पॉन्सिबल ये भी नहीं होगा, कंफ्यूजन ये भी नहीं होगा, ऑक्सिलरी ये भी नहीं होगा, ये सभी इसके SYNONYMS है और राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, क्लियर। यहां पर क्या दिया हुआ है? अस्पष्ट, और क्लियर मतलब होता है स्पष्ट, साफ सुथरा। टॉपिक नंबर सेवन, रिगिड। अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। रिगिड का क्या होता है? कठोर। टॉलरेंट, फ्रेंडली, मर्सीफुल, लीनियंट। जितने बच्चों को इसका आंसर पता है कमेंट करके बताइए, रिगिड का क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन डी। ठीक है, जितने बच्चों ने डी ऑप्शन बताया है वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं एट नंबर पर, फ्रूगल, जिसका हिंदी होता है मितव्ययी, miserable, rich, happy, extravagant. Frugal का क्या होगा ANTONYMS? Right answer option D, extravagant.
ओके, आगे बढ़ते हैं नाइन नंबर पर, एक्विट यानी अपराध मुक्त करना। एक्विट मतलब क्या होता है? अपराध मुक्त करना। रिट्रीट, डिप्राइव, कॉन्विक्ट, कॉन्सील। सही आंसर होगा option C, convict. Next point है बिटर। आप सभी को पता होगा बिटर मतलब होता है कड़वा। टिमिड, ब्लंट, स्वीट या नन ऑफ द अबव। देखिए बिल्कुल इसको पढ़ने से पता चल रहा होगा कड़वा का क्या होता है विलोम, स्वीट, मीठा। इलेवन नंबर पे बढ़ते हैं, कवरिंग यानी आवरण या ढकना। एग्जीबिटिंग, अवॉइडिंग, हाइडिंग, प्रोटेक्टिंग। देखिए इन सभी का आंसर हो सकता है आपको पता हो। प्रोटेक्टिंग ये भी होता है ढकना या आवरण, हाइडिंग यानी छुपाना, ढकना, अवॉइडिंग मतलब होता है इग्नोर करना या ढकना, एग्जीबिटिंग मतलब होता है प्रदर्शनी। तो राइट आंसर क्या बनेगा? Option A. ऐसे ही अगर आप लोग एक एक हिंदी समझ के इसको पढ़ेंगे जल्दी से जल्दी, क्योंकि टाइम कम होगा आपके पास, तो आपको एकदम सही करके आएंगे और पांच नंबर बिल्कुल आपके पक्के हो जाएंगे। ट्वेल्व नंबर पर क्या दिया हुआ है? रेकलेस यानी लापरवाह। और आपको बताना चाहेंगे ये पूछा गया है आपके UPPCL असिस्टेंट अकाउंटेंट एग्जाम 2021 में। अगर आपके पास पेपर उठा होगा तो उठा करके देखिएगा, आपको ये दिख जाएगा। ठीक है, ये ANTONYM वहां पर दिया हुआ है रेकलेस। देखिए ऐसे आते हैं वहां पर, लापरवाह, cautions, sorry courteous, brash, carefree, daring. क्या हो जाएगा रेकलेस का, लापरवाह का क्या होगा? यहां पर आपका आंसर बनेगा ऑप्शन ए, कॉर्टियस। आगे बढ़ते हैं, डिस्टिंक्ट यानी अलग। देखिए ये भी उसी पेपर में पूछा गया है। ठीक है, prescribed, vague, noticeable, marked. Right answer option B. Fourteen number पर इम्बेलिश यानी संवारना या सजा देना। डिसफिगर, डिजार्म, पेरिश, एडॉर्न। इम्बेलिश का क्या होगा? सजा देना या संवारना। यहां आंसर बनेगा ऑप्शन सी, पेरिश। ठीक है, जल्दी जल्दी थोड़ा हम लोग देख लेते हैं इसको, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ब्रिलियंट, चलिए इसका आप लोग आंसर कमेंट करके बताइए, ब्रिलियंट का क्या होगा? प्रतिभाशाली। इसका आपको हम सही आंसर नहीं बताएंगे, आप लोग कमेंट करके ही बताएंगे इसका आंसर, और जितने बच्चे कमेंट करेंगे उन्हीं का आंसर चेक किया जाएगा। ब्रिलियंट का जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएंगे।
नेक्स्ट है फॉल्स यानी असत्य, ट्रू, इनएक्यूरेट, इनकरेक्ट, डिफेक्टिव। तो ट्रू का फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, असत्य सत्य। नेक्स्ट है लव्ड यानी प्यार किया, डिफेम्ड, एवर्टेड, डिस्ट्रैक्टेड, हेटेड। तो लव्ड का क्या हो जाएगा? हेट। ठीक है, लव्ड का क्या हो जाएगा? हेट। 18 नंबर पर दिया हुआ है रिवार्ड यानी पुरस्कार, penalty, retribution, demotion, none of the above. Reward का होता है पुरस्कार। 18 का आंसर बच्चे कमेंट करके बताएं। पुरस्कार का क्या हो जाएगा? पेनाल्टी। ठीक है, आंसर बनेगा ऑप्शन ए। रिवार्ड का क्या हो जाएगा? पेनाल्टी। ठीक है, इन सभी शब्दों को एक बार फिर से देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको आगे और प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, क्योंकि ये केवल UPPCL में ही नहीं, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं जिसमें इंग्लिश सब्जेक्ट होता है वहां पर यहां से क्वेश्चन आते ही आते हैं। ठीक है, यहाँ 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बाकी एग्जाम में 2 या 3 क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको पता होना चाहिए। सिनोनिम होता है समानार्थी शब्द यानी एक जैसे शब्द, और एंटोनिम होता है vilom shabd, ठीक है, उसके यानी कि विपरीत। तो इन सभी को अच्छे से देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा और अपने आप से भी थोड़े से पढ़ के जाइएगा जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगते हो। और सिनोनिम वाली वीडियोस भी देख लीजिएगा आप लोग, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करिए, केवल अपने तक ही ना रखा करिए सीमित। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय। अच्छे से तैयारी करिए, अच्छे से पेपर दे के आइए। Best of luck.